तुलनिया है आपकी जिवर्ता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उंचाई पर आप मा भारती की ढाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे विश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उंचाई से भी उंचा है जहां आप तैनाथ है आपका निश्चाई उस गाटी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कदों से नापते हैं आपकी भुजाएं उन चट्टानों जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ति आज पास के परवतों जितनी अटल है आज आपके बीच आकर मैं इसे महसूस कर रहा साथशाथ अपनी आँखों से इसे देख रहा साथियों जब देश की रख्षा आपके हाथों में है आपके मजबूत इरादों में है तो एक अटूट विश्वास है जर मुझे नहीं पूरे देश को अटूट विश्वास है और देश निश्चिंद भी है आप जब सरहग पर डटे है तो यही बात प्रतेख देश्वासी को देश के लिए दिन राग काम करने के लिए प्रेवित करती है आत्म दिर भर भारत का संकल्प आप लोगों के कारण आपके त्याग परिदान पुरसाथ के कारण और मजबूद होता है और अभी जो आपने और आपके साथियों ने वीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला फोजियों को भी देख रहा हूं युद्ध के मादान में सीमा पर ये दर्श अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जैवोल कलम आज उनकी जैवोल तो मैं आज अपनी वानी से आपकी जैवोलता हूं आपका विननन करता हूं मैं गलवान गहाटी में शहीद हुए अपने वीज जवानों को भी पुनह सुरद्धाजली अर्पित करता हूं इनमें पूरत से पस्चिम से उत्तर से दक्सिर से देश के हर कोने के वीर अपना शौर्य दिखाते थे उनके प्राकरम उनके सिहनाथ से धर्ती अब भी उनका जैकारा कर रही है आज हर देश वाजी का सीर आपके सामने अपने देश के वीज सेनिकों के सामने आदर पुर्वक नत मस्तग होकर के नमन खरता है आज हर भारतिय की चाती आपकी वीरता और प्राकरम से फुली हुई है साथ्यों सिंदू के आशिरवाद से ये धर्ती पुन्य हुई है वीर सपुतों के शवर्य और प्राकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुए है लेख लद्दाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर जोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंगड पत्थर भारतिय साइजिकों के पराकरम की गवाही देते हैं कि फोटिंग कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है तुरिया ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथाएं गर्ण गर्ण में गुंज रही है और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर भोई देखी है और आपकी फ्यूरी भी साथियों लग्दा का तो ये पूरा हिस्सा ये भारत का मस्तक है जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है ये रिम पूंचे जी ही उनी के फैरन जिनोंने दुश्मन के नापाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया दिम पूंचे के गुवाई में यहां अलगाव परदा करने की हर साजीस को लद्दा की राष्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया ये विनी के प्रेरक प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाक स्काउट नाम से इंफंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दाक के लोग हर स्थर पर चाएं वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तक देखो राष्ट को ससक्त करने के लिए अदभूत योगलान दे रहे साथियों हमारी यहां तहां जाता है खडगेन आक्रम में बंजी तहां खडगेन आक्रम में बुन्जी तहां वीर भोग्या वसुंद्रा यानि वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमे की रक्षा करते हैं ये धर्ती वीर भोग्या है वीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरक्षा को हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमारे जितना ही ऊंचा है ये सामर्थ और ये संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर ये साप साप नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हम लोग को अत्याचारों का मुह तोड़ जवाब दिया है हम और ये हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसूरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंड़ा से हर आकर्मन के बात भारत और ससक्तव करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम यह भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांती की पूर्वशर्ट होती है भारत आज जल थल नग और अंत्रिक्स तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्ष मानव कल्याड ही है भारत आज आदुनिक अस्त्र सस्त्र का निर्मार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्र का निर्मार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व उद्र को अगर हम याद करें विश्व उद्र हो या पिर शांती की बात जब भी जबरत पड़ी है विश्व ने हमारे वीरों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानवता की इंसानियोत की हुमेनिती की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की इस मही महान संस्कृति को स्थापित करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत दिर्वलुवर्धी ने सैंक्लो वर्ष पुर्व कहां था मारा मानं मांड़ वडी चेलव तेकुं येना नानगे येमं पड़ाई कहा यानि शौर्य सम्मान मर्यादापुन व्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गूं किसी भी देश की सेना का प्रतिविंग होते हैं भारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारवाद का यूग समयात हो चुका है ये यूग विकासवाद का है तेजी से पदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है विकासवाद के लिए ही अवसर है और विकासवाद ही वविश्य का आधार भी है बीती शतारवद्यों ने बीती शतारवद्यों में विस्तारवाद ने ही मानवता का सबसे ज़्यादा हित किया मानवता को विनाज करने का प्यास किया विस्तारवाद की जीत जब किसी पर सवार हो हिया है उसने हमेशा विश्व शांती के सामने खत्रा पैदा किया और साथ्यों ये न भुले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकतें मिट गई है या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तारवाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वाद को समर्क्वित है और विकास की खुली स्पर्धा का स्वागत कर रहा है साथियों जब जब मैं रास्त रक्षा से जुड़े किसी नीड़े के बारे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का समर्ण करता हूँ जब भी मैं रास्त रक्षा के विशे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता जब मैं दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता और दूसरी वेवीर माताएं दूसरी विवीर माताएं जिनोंने आप जैसे प्रमाग पराक्रमी योद्धाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का स्मरण करता हूँ मेरे नेरे की कसोडी यही है इसी कसोडी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच प्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आधुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ध्यान देते रहे हैं अब देश में बॉर्डर इंफ्रस्ट्रेक्चर पर खर्च करीब करीब तीन गुनाद कर दिया गया जाए इससे बॉर्डर इरिया डेवलप्मेंट और सीमा पर सडके पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाब ये भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुंचता है साथियों सेनाओं में बहतर समन्वाई के लिए लंबे समय से जिसकी आशा थी वो चीफ अब डिफेंस टाप के पत का गठन करने की बात हो या फिर नेशनल बॉर मेमोरियल का निर्वाण वन रैंक वन पेंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरे से लेकर सिख्षा तक की सही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साथियों भगवान गौतम बुन्त ने कहा है साहस का संबंध प्रतिबद्धता से है कन्विक्शन से है साहस करुणा है साहस कमपेशन है साथ वो है जो हमें मिर्भीक और अडिक होकर सत्तके में पख्ष में खड़े होना सिखाए साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों देश के वीर सपूतों ने गलवान गाटी में जो अदम्या साहस दिखाया वो पड़ाकरम की पड़ाकाश्टा है देश को आप पर गर्व है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे आईटी बीपी के जमान हो बी एसेप के साथ ही हो हमारे बियारों और दूसरे संग्षणों के जबान हो मुश्टिन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो स्रमीक हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिला कर मा भारती की रक्षा के लिए मा भारती की सेवा में समर्पित है आज आज आप सभी की महनत से देश अनेत आपदाओं से एक सांथ और पूरी दड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं विजय प्राप्त करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस बारत के सपने को लेकर और विशेश रुप से आप सब सरहत पर देश की रख्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपने का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश्वासी भी पीछे नहीं रहेंगे यह मैं आज आपको विश्वात दिलाने आया हूं हम एक ससत्र और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जम मिलती है तो आत्मंदिर भर भारत का संकल पर भी और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक मार आप सभी का रवे से बहुत पर अभिननन करता हूं मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बंदें करिंदो जो आत्मंदोर sacarा आप धुटी